दोस्तों कि आपको पता है कि सन 2016 में हमें एक सेकिंड एक्स्ट्रा मिला था पर क्यों मिला था और उस एक सेकिंड में हुआ क्या था ये चीजे आप आगे वीडियो में जाने वाले हो तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा दोस्तों शायद आपने ये बात सुनी हो कि 2016 में हमें एक सेकिंड एक्स्ट्रा मिला था जब 2017 आने वाला था तब हमें एक सेकिंड एक्स्ट्रा मिला था 2016 में दिसंबर के महीने में अगर तुम्हें मेरे उपर विश्वास नहीं है तो तुम गूगल करके देख सकते हो पर इस एक सेकंड में हुआ था और ये एक सेकंड मीला क्यों था आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि एक सेकंड में बहुत कुछ हो सकता है For example एक सेकंड में इस दुनिया में चार बच्चे पैदा होते हैं और दो लोग मरते हैं इतना तो काफी है इसका मतलब यह है कि सन 2016 में चार एक्ट्रा बच्चे पैदा हुए थे और दो लोग एक्ट्रा मरे थे जिनों को की 2017 में मरना था तो अब बात करते हैं कि हमें एक सेकिन्ड सन 2016 में क्यों मिला ताइम को मेजर किया जाता है सोलार कलॉक से या अटोमिक कलॉक से और जब ये दोनों clocks mismatch करती हैं तो उसके लिए 1 second जोड़ा या घटा दिया जाता है अगर धरती तेज गूमती है तो 1 second माइनस हो जाएगा और अगर धरती जादा तेज नहीं गूमती दीरे गूमती है तो 1 second प्लस हो जाएगा अगर जादा ही तेज और जादा ही कम घूम रही है तो 2 या 4 second का भी फर्क पड़ सकता है पर ये कभी होगा नहीं क्यूंकि जादा तर 1-2 second का ही रहता है